So welcome back to another video. मैं अमे स्वागत करता हूं आपका Ameyzingg Engineers में। तो लास्ट वीडियो में हमने फ्रीक्वेंटली आस्क क्वेश्चंस देखे थे, जो बहुत सारे स्टूडेंट को डाउट थे, उन्होंने मुझे बहुत जगह पे पूछे भी थे, टेलीग्राम पे मैसेज किया था कि एग्जाम डेट क्या होगा, डिप्लोमा वैकेंसी कौन सी है, कौन से बुक हम रेफर कर सकते हैं, अदर स्टेट के कैंडिडेट्स हम लोग अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं। तो ये क्वेश्चन जो है हम लोगों ने ऑलरेडी लास्ट वीडियो में कवर किए। उसके अलावा भी बहुत सारे क्वेश्चन स्टूडेंट ने पूछे थे उस वीडियो के कमेंट में। तो यही हम लोग आज के वीडियो में देखेंगे कि फ्रीक्वेंटली फ्रीक्वेंटली आस्क क्वेश्चंस के जो कुछ भी आपके डाउट है उसका पार्ट टू यानी कि रिमेनिंग जो क्वेश्चन है और उसके साथ साथ जो इंपॉर्टेंट है यानी कि Preparation Plan, अपना mahatransco का जो एग्जाम आने वाला है उसके लिए हम लोग कैसे प्रिपेयर करेंगे, असिस्टेंट टेक्नीशियन के लिए भी और असिस्टेंट इंजीनियर के लिए भी हम लोग दोनों जो चीज़ें हैं वो यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आपको बता देता हूँ, हमारा टेलीग्राम का एक ग्रुप है, मैंने स्पेसिफिकली mahatransco के लिए भी एक डेडिकेटेड ग्रुप बनाया है। यहाँ पे आप चैट कर सकते हैं, डिस्कशन वगैरह कर सकते हैं, आपके कुछ अगर डाउट है तो भी आप यहाँ पे पोस्ट कर सकते हो। और वैसे भी हमारा एक मेन चैनल है Ameyzingg Engineers नाम पे, आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे 5600 के ऊपर यहाँ पे जो मेंबर्स है वो यहाँ पे अभी तक ज्वाइन हो गए। तो आप दोनों के दोनों जो ग्रुप है वो ज्वाइन कर सकते हो। जो मेन ग्रुप है वहाँ पे मैं नोटिफिकेशन वगैरह डालता हूँ, जो कुछ भी इंपॉर्टेंट पोल रहेगा, अपडेट रहेगा वो यहाँ पे मैं देता हूँ। और अगर आपको कुछ भी डाउट है, क्वेश्चंस वगैरह पूछना है तो आप यहाँ पे mahatransco 2023 वाला जो ग्रुप है वो यहाँ पे आप जाके चेक चेक कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं जो क्वेश्चन स्टूडेंट ने पूछे गए थे, उनके डाउट्स क्या क्या थे जो लास्ट वीडियो के नीचे उन्होंने पोस्ट किए थे या फिर मुझे टेलीग्राम पे पूछे थे। So which theory books to refer, okay. तो मैंने लास्ट वीडियो में कुछ बुक्स है वो आपको रेफर करने के लिए बताया था, तो वो सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के लिए था, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के लिए था या फिर एमसीक्यूज के लिए था, ओके। तो बहुत से स्टूडेंट ने पूछा था कि सर थियरी के लिए हम लोग कौन सा बुक है वो रेफर करेंगे। तो ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मैं अपने पर्सनल ओपिनियन के बारे में बता रहा हूँ कि कोई भी अभी फिलहाल तो कोई भी थियरी बुक है वो रेफर मत करना, क्योंकि स्टैंडर्ड बुक है वो पढ़ने के लिए आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा और अपने पास ज़्यादा टाइम नहीं है अभी। अगर अपनो अगर आपको एग्जाम के लिए Preparation करना है तो आप स्टैंडर्ड बुक लेके को फ़ायदा नहीं होगा, आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड है वो यहाँ पे आपको पढ़ना पड़ेगा। तो थियरी बुक्स तो मैं आपको रेफर थियरी बुक्स मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप मत देखना। अगर आपको थियरी कवर करनी है तो बेटर कि आप या तो कोई भी कोर्स है वो परचेस कर लो, या फिर अगर आपको चाहिए तो आप फ्री यूट्यूब कंटेंट है वो देख सकते हो, ओके। अगर आप अभी जाके बुक्स पढ़ने लगोगे तो आपका बहुत ज़्यादा टाइम जाएगा और एग्जाम आने तक भी आपका सिलेबस है वो कवर नहीं होगा। सो थ्योरी बुक्स के लिए मैं पर्सनल रिकमेंड थ्योरी बुक्स मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। मैं कहूँगा कि थ्योरी पढ़ने के लिए आप या तो कोर्स परचेस कर सकते हो या फिर यूट्यूब पे देख सकते हो या फिर फ्री का जो यूट्यूब अवेलेबल है मटेरियल वो भी आप चेकआउट कर सकते हो, ओके। बाकी आपकी मर्जी, मैं सजेस्ट करूँगा, मेरा सजेशन क्या है वो मैंने आपको बता दिया। आगे है can we refer the J B Gupta, V K Mehta और यूथ। तो बहुत सारे स्टूडेंट के पास पहले से ही जेबी गुप्ता है, वीके मेहता है या फिर Youth Publication का बुक है। तो जेबी गुप्ता और वीके मेहता की जो क्वेश्चंस अगर आपके पास रहेंगे तो वो टाइप के क्वेश्चंस है ना अभी आजकल नहीं पूछे जा रहे। ये बुक्स है वो ऑब्वियसली बहुत अच्छे बुक्स है, दोनों के दोनों, जेबी गुप्ता भी वीके मेहता भी बहुत अच्छे बुक है, स्टैंडर्ड बुक है, लेकिन उस लेवल के जो क्वेश्चंस है ना, वो क्वेश्चन का जो लेवल है वो अभी थोड़ा बढ़ गया। अभी जो क्वेश्चन लेवल आ रहे हैं वो अभी ज़्यादा आ रहे हैं असिस्टेंट इंजीनियर के स्पेसिफिक अगर मैं बात करूँगा तो। तो इसलिए वो अगर आपने पहले किया है तो ठीक है, लेकिन अभी रिसेंट ट्रेंड में क्या पूछे जा रहे हैं, रिसेंट एग्जाम में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। मैं बार बार यही कहूँगा क्योंकि यही फैक्चुअल डेटा है कि आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को ही देखना है और रिसेंट ट्रेंड क्या चालू है कि कौन से कौन से टॉपिक को वो टच करे। और आप देखोगे कि हर छः महीने बाद जो एग्जाम होगा उसमें जो ट्रेंड है वो चेंज होते जाएगा या फिर जो टॉपिक्स है वो बदलते जाएंगे, यानी कि डिफिकल्टी लेवल वो थोड़ा थोड़ा इंक्रीज करते जाएंगे। तो जेबी गुप्ता वीके मेहता है आपके पास, अच्छी बात है, लेकिन मैं पर्सनल सजेस्ट करूंगा कि एडिशनल जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो भी एक बार चेकआउट कर सकते हो, या तो आप फ्री इंटरनेट पे भी देख सकते हो, या फिर मैंने बुक सजेस्ट किए थे जैसे एस एस सी जेई के भी क्वेश्चन आप देख सकते हो, या फिर ओम्स ओम्स इंस्टीट्यूट की तरफ से भी जो Transco Genco डिस्कॉम का जो बुक आता है वो भी आप परचेस कर सकते हो। एस एकेडमी की तरफ से भी एक बुक आता है, स्टैंडर्ड बुक है, लेकिन वो अभी आउट ऑफ स्टॉक हो गया, इसके वजह से मैंने ये ओम्स इंस्टीट्यूट का जो बुक है वो आपको सजेस्ट किया था। इसमें भी स्टूडेंट का डाउट था कि एस एस सी जेई का फिर बुक ले या फिर हम लोग ओम इंस्टीट्यूट का बुक ले। तो देखो कौन, अगर आपके पास एस का पहले से ही बुक है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि उसके साथ साथ एस एस सी जेई का बुक है वो परचेस करना। अगर आपके पास एस का भी बुक नहीं है तो डायरेक्टली ओम्स का बुक है वो आप परचेस कर सकते हो, क्योंकि ओम्स इंस्टीट्यूट में जो बुक है उसमें एस एस सी जेई के भी क्वेश्चन है वो ऑलरेडी इंक्लूडेड है, प्लस ये Transco, Genco और डिस्कॉम ये तीनों के तीनों बुक्स यहाँ पे इन्होंने इंक्लूड किए हैं। तो अगर आपके पास एस का है तो आप एस एस सी जेई उसके साथ क्लब कर सकते हो, और अगर आपके पास एस का नहीं है तो डायरेक्टली सिर्फ ओम इंस्टीट्यूट का लिया तो भी चलेगा, ठीक है। एक स्टूडेंट ने पूछा था कि प्रीवियस ईयर कट ऑफ क्या हुआ था, तो अभी तक वेटिंग लिस्ट वगैरह है वो क्लियर नहीं हो गई असिस्टेंट इंजीनियर की, तो प्रीवियस ईयर कट ऑफ हम लोग एग्जैक्ट अभी नहीं बता सकते। लेकिन देखो प्रीवियस ईयर कट ऑफ है वो प्रीवियस पेपर के अकॉर्डिंग था, इस साल का पेपर है उसका डिफिकल्टी लेवल है वो शायद सेम नहीं रहेगा, डिफिकल्टी लेवल है वो कम या ज़्यादा हो सकता है, तो उसके अकॉर्डिंग डिपेंड करेगा। आप अपना मैक्सिमम हंड्रेड परसेंट देके जाना, कट ऑफ है वो हम लोग अभी डिस्कस नहीं करेंगे, ओके। और वो कोई मतलब भी नहीं बनता है, अपने पास अभी बहुत टाइम है, आप अपने अकॉर्डिंग प्रिपरेशन है वो करते जाओ, ठीक है। सब्जेक्ट वाइज मार्क्स वेटेज क्या रहेगा, तो सब्जेक्ट वाइज मार्क वेटेज मैं एग्जैक्ट नहीं बता सकता क्योंकि Transco में एग्जाम में हम लोगों ने लास्ट टाइम देखा था कि पावर सिस्टम का जो वेटेज है वो बहुत हेवी था, तो उसके अकॉर्डिंग मैं सिर्फ सब्जेक्ट आपको बता रहा हूँ कितने मार्क्स के लिए आएगा ये मैं नहीं बता सकता, या फिर प्रीवियस ईयर एनालिसिस भी नहीं कर सकते क्योंकि पेपर अपने पास अवेलेबल नहीं है, सिर्फ 2017 का था, लेकिन उसके अकॉर्डिंग मैंने इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है वो लास्ट वीडियो में ऑलरेडी आपको बता दिया, चाहे तो आप यहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो और इसी सीक्वेंस में प्रिपरेशन करने के लिए जाना, ओके। मैं अभी आगे प्रिपरेशन प्लान बता दूंगा, तो यही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स के मतलब इसी सीक्वेंस में आप जाओगे एक से लेके नौ तक, ओके। यही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स है अपने। आगे आगे एक स्टूडेंट ने पूछा था कि यूटिलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी है कि नहीं, तो असिस्टेंट इंजीनियर के लिए इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है। यूटिलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी आप असिस्टेंट technician के लिए यहाँ पे कर सकते हो, लेकिन असिस्टेंट इंजीनियर के लिए यहाँ पे उसकी कोई भी ज़रूरत नहीं। ओके, अगर सबसे पहले अगर आपने ये टॉपिक कर लिए और उसके बाद अगर आपके पास टाइम बचता है तो फिर आप यू डबल ई के लिए जा सकते हो। कि मैं चाहिए तो यहाँ पे टेन नंबर पे लिख लूँगा कि यूटिलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी रहेगा, वो आप सबसे आखिर में वो कर सकते हो अगर आपके पास टाइम बचा तो। ठीक है, और एक क्वेश्चन बचा था कि इलेक्ट्रिशियन और वायरमैन है वो असिस्टेंट टेक्नीशियन के लिए अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं। तो इलेक्ट्रिशियन स्टूडेंट तो अप्लाई कर सकते हैं, वायरमैन से रिलेटेड अभी भी क्लियर नहीं है, तो हम लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशन का वेट करेंगे। जो पिछले बार हुआ था तो उसके अकॉर्डिंग जो अपने पास इन्फॉर्मेशन है उसके अकॉर्डिंग इलेक्ट्रिशियन स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, वायरमैन के लिए अभी फिलहाल के लिए कोई भी कंफर्मेशन अपने पास नहीं है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन का हम लोग वेट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे एफ ए क्यू अपने खत्म हो गए, चलते हैं अपन प्लान की तरफ। लेकिन प्लान इंपॉर्टेंट क्यों है वो सबसे पहले देखते हैं। यहाँ पे डेल कार्नेगी एक बहुत फेमस ऑथर है, उन्होंने कहा था कि an hour of planning can save your ten hours of doing, यानी कि अगर आप रैंडमली कुछ भी दस घंटे तक चीज़ करते रहोगे उससे अच्छा है कि आप एक घंटे का प्लानिंग करो, तो उससे आपके अप्रोक्सीमेटली दस आवर्स है वो बचेंगे। ठीक है, अगर आपने एक घंटे का सिर्फ प्लान किया तो उसके वजह से आपके आगे आने वाले जो दस घंटे हैं वो आपके बच जाएंगे। ठीक है, तो इसलिए प्लान बहुत इंपॉर्टेंट है। देखते हैं एक एक करके। मैंने आपको लास्ट वीडियो में कहा था कि चार डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी स्टूडेंट्स के हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे। सबसे पहले फ्रेशर्स, जो Self Study करने वाले फ्रेशर्स, यानी कि जिन्होंने खाली एक या दो एग्जाम्स अभी दिए हैं, उसके पहले कोई भी एग्जाम्स नहीं दिए या फिर रिसेंटली पास आउट हुए। तो सबसे पहले फ्रेशर स्टूडेंट है जो Self Study करने वाले हैं, कोई भी कोचिंग वगैरह ज्वाइन नहीं करने वाले, उनके लिए सबसे पहले आपको इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स को जो मैंने लिस्ट दी है वो आपको एक एक करके स्टार्ट करते जाना है। इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट आप एक एक करते हैं वो स्टार्ट करोगे, यानी कि पावर सिस्टम से लेके इलेक्ट्रिकल मशीन से आप आखिर तक जो सिग्नल सिस्टम वगैरह जो अभी मैंने लिस्ट दिखाया था उसके अकॉर्डिंग आप जाओगे। इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट से आप स्टार्ट करोगे टूवर्ड्स द एंड. ठीक है, उसके बाद सेकेंड पॉइंट है, अभी सब्जेक्ट तो आपको पता चल गया कि सबसे पहले इंपॉर्टेंट है वो पावर सिस्टम रहेगा, लेकिन उसके अंदर कौन से कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, सब्जेक्ट सब्जेक्ट तो हम लोगों को समझ लिया, लेकिन उसके अंदर कोई भी जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं या फिर जो लिस्ट ऑफ टॉपिक टॉपिक की जो लिस्ट होते हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक की एक आप लिस्ट बनाओगे और उसके अकॉर्डिंग आप चलते जाओगे। क्योंकि अगर आप सब्जेक्ट लोगे, पावर सिस्टम तो एक बहुत बड़ा वास्ट सब्जेक्ट है, लेकिन अपने लिए कौन सा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम ओरिएंटेड कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होने चाहिए। तो इसलिए आपको एक टॉपिक की भी लिस्ट, हर एक सब्जेक्ट की टॉपिक की लिस्ट है वो आपके पास होनी चाहिए। इससे रिलेटेड मैं वीडियो बनाऊंगा अगर आप कहेंगे तो कि कौन से सब्जेक्ट में कौन से कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आपको इससे रिलेटेड वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर से बताएं, मैं हर एक सब्जेक्ट के लिए हर एक टॉपिक का इंपॉर्टेंट टॉपिक का मैं वीडियो यहाँ पे लेके आऊँगा। ओके, उसके बाद अगर आप Self Study कर रहे हो तो आप कोई भी कोचिंग वगैरह नहीं है या फिर मटेरियल भी नहीं है ऐसा मैं अज्यूम करूँगा, तो आप क्या कर सकते हो, अगर आपने टॉपिक का लिस्ट बनाया तो एक एक करके आप यूट्यूब पे जाओगे और जो कुछ भी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपने लिस्ट बने उसके अकॉर्डिंग जो वीडियोज़ है वो आप देखते जाओगे। और आपका अगर आपको चाहिए तो आप नोट्स भी बना सकते हो। यूट्यूब वीडियोज़ देखने के बाद अपना कंसेप्ट है वो क्लियर करने के बाद आप उसी टॉपिक से रिलेटेड सिमिलर टॉपिक रिलेटेड आप जो एमसीक्यूज है वो सॉल्व करने के लिए जाओगे। ओके, सिमिलर टॉपिक रिलेटेड जो एमसीक्यूज है वो आप सॉल्व करोगे। मैंने बुकलेट आपको सजेस्ट किया है, उससे आप डायरेक्टली कर सकते हो। Self Study कर रहे हो फिर भी आप वो जो बुक्स है वो ज़रूर परचेस करना, क्योंकि क्वेश्चन है वो आपको उसी, उसी से वहीं से आपको मिलेंगे। ठीक है, तो वीडियोस देखने के बाद कंसेप्ट क्लियर होगा। उसके बाद वही पर्टिकुलर टॉपिक के एमसीक्यूज है तुरंत के तुरंत सॉल्व करना। ऐसा मत कर देना कि सबसे पहले हम लोग थियरी करेंगे और उसके बाद में पूरा थियरी कंप्लीट करने के बाद फिर हम लोग एमसीक्यू की तरफ जाएंगे। नहीं, ऐसा आप बिल्कुल नहीं करोगे। सबसे पहले एक टॉपिक करोगे, उसके रिलेटेड जो एमसीक्यूज है वो सबसे पहले सॉल्व करोगे और आगे फिर नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जाओगे। और जो फिफ्थ पॉइंट रहेगा यहाँ पे कि टॉपिक खत्म कर दिया, उसके एमसीक्यू भी खत्म कर दिए, फिर उसके बाद आप जाओगे नेक्स्ट टॉपिक पे। ओके, एमसीक्यू सॉल्व किए बिना नेक्स्ट टॉपिक पे आप जंप नहीं करोगे। नेक्स्ट टॉपिक का भी आप कहाँ से देखोगे तो आप यूट्यूब वीडियो से आप देख सकते हो। बहुत सारे चैनल्स हैं, आप कहीं से भी जिनका भी अच्छा लगेगा आप वहाँ से रेफर कर सकते हो। ये हो गया फ्रेशर स्टूडेंट के लिए। तो आपको दिन का कितना घंटे देना है, तो अभी तो मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि आप कोई भी जॉब के लिए नहीं जा रहे हो, सिर्फ फुल फ्लेज प्रिपरेशन कर रहे हो तो और आप Self Study कर रहे हो। ओके, तो आपके पास एक बहुत ज़्यादा टाइम है वो आपको अलॉट करना पड़ेगा। अकॉर्डिंग मेरे अकॉर्डिंग आपको कम से कम आठ से दस घंटा आपको डेली देना पड़ेगा, एट टू टेन आवर्स आपको डेली देना पड़ेगा, क्योंकि आप Self Study कर रहे हो तो मटेरियल भी आपको थोड़ा बहुत ढूंढना पड़ेगा, उसके लिए भी आपको थोड़ा बहुत एफर्ट्स देना पड़ेगा। तो इसलिए मैं एडिशनल थोड़ा टाइम में यहाँ पे आपको बता रहा हूँ, आठ से दस घंटा आपको कम से कम देना है। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चलेगा लेकिन आपको ज़्यादा एफर्ट्स देना पड़ेगा। उसके बाद फ्रेशर्स है जो अभी पास आउट हुए लेकिन वो ऑनलाइन कोर्सेज कर रहे हैं या फिर कोचिंग कर रहे हैं। ओके, तो आपके पास एक गाइडेंस है, आपको एक गाइड करने वाला कोई ना कोई एक फैकल्टी है। तो सबसे पहले कि बहुत सारे स्टूडेंट है ना क्या करते हैं, ऑनलाइन कोर्स कोर्सेज है वो परचेस वगैरह करते हैं, फिर भी वो उनको लगता है कि मेरे पास जो कंटेंट अवेलेबल है वो बहुत कम है, तो वो इधर उधर भागने लगते हैं कि अरे मैं इसका भी वीडियो देखता हूँ, उसका भी वीडियो देखता हूँ, पेड लिया है फिर भी मैं इधर उधर जाके देखता हूँ। तो ऐसा मत करना, जो कुछ भी आपने परचेस किया है वो ट्रस्ट करना, जो जो कुछ भी आप फैकल्टी लिए, जो जिस कुछ भी फैकल्टी का आपने कोर्सेज लिया है तो आप ट्रस्ट करना। सो ट्रस्ट योर टीचर सबसे मेन पॉइंट है। नहीं तो आप क्या है ना, कितना भी आपको कंटेंट अवेलेबल रहेगा, जो कुछ भी इंपॉर्टेंट आपके हाथ में रहेगा, फिर भी आप वो छोड़ के बाकी सभी सभी जगह पे जाके ढूंढने लगो कि यार ये भी करता हूँ, ये भी करता हूँ, वो भी करता हूँ। ऐसा मत कर देना। अब सबसे पहले आपको जो कुछ भी ऑनलाइन कोर्स प्रोवाइड कर दिया है उसके ऊपर बिलीव करना और ट्रस्ट करके पूरा जो कोर्स है वो कंप्लीट कर देना, यानी कि जो एमसीक्यूज है, सॉरी जो थ्योरी है वो कंप्लीट करना और साथ साथ में एमसीक्यूज है वो सॉल्व करते जाना, यानी कि टॉपिक पढ़ लिया, वो टीचर से टॉपिक पढ़ लिया और बाद में फिर एमसीक्यूज उसके सॉल्व कर लिए। ठीक है, अभी आपका कंसेप्ट में शायद आपको प्रॉब्लम नहीं रहेगा, आपने उसके अकॉर्डिंग एमसीक्यूज है वो भी सॉल्व कर लिए। अभी पॉइंट नंबर थ्री आता है कि सपोज आपने कंसेप्ट पढ़ लिया एक फैकल्टी से, उनसे फिर उसके बाद आपने एमसीक्यूज भी सॉल्व कर लिया, लेकिन कुछ कुछ ऐसा रहेंगे कि टॉपिक पढ़ने के बावजूद भी आपको जो एमसीक्यूज है वो सॉल्व नहीं हो रहे, तो आप क्या कर सकते हो, फिर आप जाके यूट्यूब पे वो पर्टिकुलर टॉपिक है वो कवर कर सकते हो। ओके, अगर आपने कोर्सेज से भी पढ़ लिया लेकिन कुछ कुछ फैकल्टी का अगर आपको समझ में नहीं आया, जिसने आपने कोर्स परचेस किया है उसको आप, अगर आपको उसका नहीं समझ में आ रहा है, उसके एमसीक्यू सॉल्व नहीं हो रहे, फिर आप जाके यूट्यूब पे वो वो पर्टिकुलर टॉपिक है वो पढ़ सकते हो और अगेन फिर आप एमसीक्यूज है वो सॉल्व कर लेना। ठीक है, डायरेक्टली इधर उधर भागना मत, पहले कोर्स के ऊपर बिलीव करो और उसके बाद फिर आप एमसीक्यू सॉल्व करो, और अगर फिर नहीं समझ में आ रहा है तो फिर आप यूट्यूब पे जाके जंप कर सकते हो। ठीक है, ये था फ्रेशर्स ऑनलाइन कोर्स या फिर कोचिंग वालों के लिए। अभी है एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स के लिए। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको कितना घंटे देना है तो मैं बता दूंगा। तो कम से कम मैं बता रहा हूँ, इससे ज़्यादा दिया तो आप अच्छे अच्छा ही आपके लिए। तो छः से आठ घंटे अगर आपने दिया तो अच्छी बात है। डेली का कैसे देना है, कौन से टॉपिक पहले करने हैं, शेड्यूल वगैरह कैसे रहेगा, ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, उसके रिलेटेड मैं बताऊंगा आपको थोड़ी देर में। उसके बाद एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स यानी कि अभी जिनका दो से पाँच मार्क, दो से चार मार्क के लिए जिनका अभी एग्जाम मिस हुआ है, बहुत ही कम मार्जिन से जिनका सिलेक्शन है वो रुक गया है, या फिर जो बहुत एग्जाम से प्रिपेयर कर रहे हैं उनको आइडिया तो आ गया है कैसे प्रिपेयर करना है, लेकिन एक प्रॉपर प्लानिंग के लिए उनको ज़रूरत है। तो सबसे पहले देखो आपका थ्योरी थ्योरी और कंसेप्ट तो स्ट्रांग रहेगा ऐसा मैं अज्यूम कर रहा हूँ। थ्योरी या फिर जो कंसेप्ट है वो तो आपके सभी के सभी क्लियर रहेंगे। नोट्स वगैरह है तो अच्छी बात है, नहीं है तो अभी आप अभी नोट्स बना सकते हो, अपने पास अभी बहुत ज़्यादा टाइम है। फिर आप क्या कर सकते हो, मेन है वो work on your work on your weak zones. Okay, अभी तक आपने बहुत सारे एग्जाम दिए रहेंगे या फिर दो तीन एग्जाम भी दिए हैं तो भी आपको समझ में आ जाएगा कि अपने वीक जोन कौन से हैं। देखो अगर आपने लास्ट टाइम जो जो प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी करके आप एग्जाम के लिए गए थे और आपका सिलेक्शन नहीं हुआ था, अगर आपने सेम प्रिपरेशन प्लानिंग या फिर स्ट्रेटेजी आप यूज़ करोगे तो भी आपको सेम रिजल्ट है वो दिखने वाले। अगर आपने प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी चेंज नहीं किया या फिर प्लानिंग चेंज नहीं किया, अगर आपने अपने एफर्ट्स चेंज नहीं किया तो आपको जो रिजल्ट है वो भी आपको सेम ही दिखाई देगा, रिजल्ट भी आपको अलग दिखाई नहीं देगा। तो सबसे पहले अपने वीक जोन है वो फाइंड आउट करो, यानी कि मैं टेक्निकल में वीक हूँ या फिर कोई भी एक पर्टिकुलर मेरा सब्जेक्ट वीक है या फिर मेरा रीजनिंग वीक है। रीजनिंग में भी बहुत सारे स्टूडेंट को एक डाउट होता है कि रीजनिंग में मेरा टाइम बहुत ज़्यादा है, टाइम कंज्यूमिंग होता है, क्योंकि आईबीपीएस पेपर है वो कंडक्ट करने वाला है। एक स्टूडेंट ने पूछा भी था कि कौन सा कंडक्ट करने वाला है, मैं वीडियो में बताया भी था, वीडियो आप सुनते नहीं हो पूरा कंप्लीटली। आईबीपीएस एग्जाम है वो कंडक्ट करने वाले है, तो उसके अकॉर्डिंग जो रीजनिंग है वो थोड़ा लेंदी होता है, तो आपका टाइम कंजम्पशन बढ़ता है। तो अगर आपको टाइम कम करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, तो ऑब्वियसली आपको प्रैक्टिस ज़्यादा करना पड़ेगा। एक एक दो स्टूडेंट को मैंने कॉल पे बात की तो उनसे मैंने कहा था कि टेक्निकल सब्जेक्ट में आपको टाइम ज़्यादा लगता है क्या, तो उन्होंने कहा नहीं। तो मैंने कहा कि फिर क्यों आपको इतना टाइम लगता है, या फिर आपको बहुत ही जल्द कैसे स्ट्राइक होता है कि ये कौन से सब्जेक्ट का है या फिर इसको कैसा अप्रोच करते हैं। तो उन्होंने ही कहा था कि वहाँ पे मेरा बहुत बार मैंने टेक्निकल जो सब्जेक्ट है उसका मैंने प्रैक्टिस किया है। तो सेम है आपको, अगर आपको पता है उसका आंसर तो टेक्निकल में अगर आप इजीली सॉल्व कर पा रहे हो इसका मतलब कि आपका प्रैक्टिस वहाँ पे ज़्यादा है। और अगर आप रीजनिंग में या फिर एप्टी में अगर आप टाइम ज़्यादा लग रहा है इसका मतलब आपका प्रैक्टिस वहाँ पे कम है, आप फेमिलियर नहीं हो वो पर्टिकुलर टाइप के क्वेश्चंस के लिए, तो इसलिए आपको प्रैक्टिस है वो ज़्यादा करना पड़ेगा। IBPS का बुक भी आता है, वो मैंने ऑलरेडी प्रीवियस ईयर सॉरी अब वो मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का जो वीडियो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का जो बुक आता है वो मैंने ऑलरेडी लास्ट वीडियो में कवर किया है। इस वीडियो के लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको सारे के सारे जो लिंक है वो मिल जाएंगे। रीजनिंग भी कुछ स्टूडेंट को अच्छा लगता है लेकिन क्वांट में थोड़ा उनको समझ में नहीं आता, तो अभी सेम है, आपको प्रैक्टिस ही करना पड़ेगा। जितने ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करोगे उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। और अभी आप थियरी के लिए मत जाओ, आप सीधा डायरेक्टली रिवर्स इंजीनियरिंग जो टेक्निक है वो अप्लाई करो। रिवर्स इंजीनियरिंग टेक्निक मतलब क्या है कि सबसे पहले आप अभी एमसीक्यू पे जाओ, एक एक करके एमसीक्यू सॉल्व करते जाओ और जैसे आप कहीं पे स्टक करते हो तो फिर आप जाके वापस उसका जो थियरी है वो देखोगे। पूरा थियरी करने बैठोगे तो कोई मतलब नहीं है, आपका कंसेप्ट तो पहले से अच्छा रहेगा। और आपका कोई भी अगर कंसेप्ट छूटा रहेगा, जैसे Mahatransco के एग्जाम में सैग सैग से रिलेटेड क्वेश्चन आया था या फिर इकोनॉमिकल लोड डिस्पैच से यहाँ पे क्वेश्चन है वो पूछे गए थे, तो ये यूजुअली नहीं पूछे जाते बाकी के एग्जाम में। तो ये अगर आपने टॉपिक नहीं कवर किए है तो आप अभी ये जो टॉपिक है वो कवर कर सकते हैं कि बेसिकली ये कहीं ना कहीं पे कनेक्ट करता है वीक जोन से, यानी कि आपका वीक जोन ही है तो उसके ऊपर आपको काम करना है, ठीक है। और और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर आपके पास अभी इतना थ्योरी है, कंसेप्ट है, आपको इतना एग्जाम का एक्सपीरियंस है, तो आप ऐसा फाइंड आउट कर सकते हो कि हर एक सब्जेक्ट में इंपॉर्टेंट टॉपिक अगर हम लोगों ने कंसिडर किया तो वो पर्टिकुलर टॉपिक से मुझे क्या-क्या डिफरेंट टाइप के डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन मुझे पूछे जा रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मुझे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। यानी कि बेसिकली इसका भी लिस्ट बनाओ, मैं बता दूंगा अगर आपको चाहिए तो मैं वीडियो बना दूंगा उसके ऊपर सेपरेटली कि अगर मैंने इंडक्शन मोटर कंसिडर किया, ओके, अगर मैंने इंडक्शन मोटर कंसिडर किया तो इंडक्शन मोटर से रिलेटेड मुझे कौन से कौन से टॉपिक पे क्या क्या क्वेश्चन है वो पूछे जा सकते हैं। सो बेसिकली मुझे टॉर्क पूछा जा सकता है, मुझे स्लिप फाइंड आउट करने के लिए पूछा जा सकता है, या फिर मुझे फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करने के लिए मुझे वहाँ पे पूछा जा सकता है, या फिर मुझे पावर इक्वेशन जो है उससे रिलेटेड मुझे क्वेश्चन है वो पूछा जा सकता है, या फिर इंडक्शन मोटर पे मुझे स्टार्टर से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं, स्टार डेल्टा स्टार्टर में, उसके ऊपर भी मुझे क्या फाइंड आउट करना होता है। अगर मैंने इंडक्शन मोटर पे और कुछ भी रिलेटेड उसके रिलेटेड जो टर्म रहेगा वो भी आप देख सकते हो। अगर ट्रांसफार्मर लिया तो टर्न्स रेशियो से रिलेटेड क्वेश्चन है वो पूछे जा सकते हैं, उसका जो लॉसेस है उससे रिलेटेड क्वेश्चन है वो पूछे जा सकते हैं। तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक के अंदर क्या क्या टाइप के क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं, ये आपको फाइंड आउट कर सकते हो। ये एडवांस लेवल की थोड़ा हम लोग अप्रोच है वो कर सकते हैं, ठीक है। ये होगा एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स के लिए। आगे बढ़ते हैं Job Going कैंडिडेट्स के लिए, तो उनको भी मैं एक्सपीरियंस कैंडिडेट की तरह ही ट्रीट करूंगा, क्योंकि आपको टाइम है वो ज़्यादा नहीं मिलने वाला है और आपका अप्रोच भी सेम होगा। अगर आपका थियरी वीक है तो ही आप थियरी पे जाओगे। अगर आपने बहुत समय से थियरी ब्रशअप नहीं किया है, आपको एग्जाम देके बहुत ज़्यादा टाइम हुआ है, तो आप थियरी के लिए जाना, अदरवाइज आप डायरेक्टली एमसीक्यू पे जंप कर सकते हो और एमसीक्यू के अप्रोच से ही आप रिटर्न जो कोई भी थ्योरी है वो अपनी पॉलिश करो। तो सबसे पहले आपको एमसीक्यू की तरफ जाना है मैक्सिमम स्टूडेंट को, और उसके बाद आपको थ्योरी है वो कवर करनी है। लेकिन ये थोड़े बहुत हर एक कैंडिडेट्स के ऊपर डिपेंड करेगा कि उनका अभी प्रेजेंट कंडीशन क्या है। मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि आपको चार घंटे तो कम से कम देने चाहिए, ज़्यादा अगर मिले तो अच्छी बात है, लेकिन एक कम से कम अगर हम लोग कहेंगे तो चार घंटे तो आपको देने ही चाहिए। और बाकी कुछ भी जो मैंने बताया था एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स के लिए सिमिलर टाइप आप वहाँ पे देख सकते हो कि एडिशनल पॉइंट है आप यहाँ पे प्रिपरेशन करने के लिए अगर आपको कोई भी ऑफिस आवर्स में भी अगर ब्रेक वगैरह मिलता है तो आप क्या कर सकते हो, या तो आप कोर्स है वो परचेस कर सकते हो या फिर यूट्यूब के जो वीडियोज़ है वो आप डाउनलोड करके ले सकते हो। जब भी आप घर पर रहेंगे तो आप यूट्यूब के जो वीडियो है वो डाउनलोड करके देख सकते हो और आप बाकी के जो कुछ भी अगर आपको फ्री टाइम मिला तो आप यहाँ पे ईजिली वो देख सकते हो आपके ब्रेक टाइम में भी, ठीक है। तो इसके अलावा अगर आप कुछ डाउट है कमेंट्स में पूछ सकते हो। और वापस एक बार कहूँगा, a goal without a plan is just a wish. Okay, तो प्लानिंग इसलिए हम लोगों ने सबसे पहले की है। डिफरेंट डिफरेंट कैंडिडेट्स के लिए क्या क्या अप्रोच हो सकता है, तो अगर आपको गोल आपका अचीव करना है तो उसके लिए आपको प्लानिंग है वो करना पड़ेगा। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कवर करेंगे 75 डेज हम लोग अप्रोक्सीमेट कंसिडर कर रहे हैं, उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, ज़्यादा मिले तो अपने पास अच्छा ही, लेकिन 75 डेज तक अपना पूरा कंप्लीट प्रिपरेशन होगा ऐसे हम लोग प्लान करेंगे। तो 75 डेज का शेड्यूल कैसा होगा, मंथली शेड्यूल क्या होगा उसका, वीकली शेड्यूल क्या होगा और अप्रोक्सीमेटली डेली शेड्यूल आपका क्या होगा, ये सारे के सारी चीज़ें हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि नेक्स्ट वीडियो अब तक जल्द से जल्द पहुंच सके, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही। इसके अलावा अगर आपको कुछ डाउट है आप हमें नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हो और मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इस टॉपिक के साथ।